स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है स्टीरियो आइसोमेरिज्म। पिछले लेक्चर में हमने देखा था आइसोमेरिज्म के बारे में, जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में बात की थी कि आइसोमेरिज्म होती क्या है, कितने टाइप की होती है और स्ट्रक्चरल आइसोमर किसे कहते, आइसोमेरिज्म किसे कहते हैं और ये कितने प्रकार की होती थी। आज हम स्टडी करेंगे स्टीरियो आइसोमेरिज्म यानी त्रिविम समावयवता। त्रिविम समावयवता कहते किसे हैं? तो जो त्रिविम समावयवता होती है, जब अपन इसकी डेफिनेशन की बात करते हैं तो ऐसे यौगिक जिनके मॉलिक्यूलर और स्ट्रक्चरल फॉर्मूला और बंधों की स्थिति, पोजीशन ऑफ बॉन्ड्स तो सिमिलर हो, बट उनमें जो spatial arrangements of atoms in molecule यानी अणुओं में परमाणुओं की जो आकाशीय व्यवस्था होती है उसमें अंतर होता हो, उसको अपन त्रिविम समावयवी या स्टीरियो आइसोमर कहते हैं। और this phenomena is called stereo isomerism, यानी कि इस परिघटना को या इस घटना को अपन क्या कहते हैं, त्रिविम समावयवता कहते हैं। त्रिविम समावयवता की जब अपन क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ स्टीरियो आइसोमेरिज्म, तो इसमें क्या होता है कि भिन्न भिन्न अणुओं की ऊर्जा भी क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है, अतः समावयवी भी क्या होते हैं, भिन्न ऊर्जा अवरोध द्वारा पृथक रहते हैं। तो जो त्रिविम समावयव में यदि ऊर्जा अवरोध अधिक हो, यानी 100 किलो जूल पर मोल से अधिक हो, तो इस प्रकार की जो समावयवी होते हैं वह रूम टेम्परेचर पर अधिक स्थायी होते हैं और इनको अपन क्या करते हैं, पृथक भी किया जा सकता है। तो ऐसे समावयवी जिनमें ऊर्जा अवरोध अधिक ऊर्जा अवरोध के कारण पृथक किया जा सकता है, उसको अपन क्या कहते हैं, कॉन्फ़िगरेशनल आइसोमर कहते हैं या विन्यासी समावयवी कहते हैं। और दूसरे इनके विपरीत होते हैं जिनमें क्या होता है कि उन स्टीरियो आइसोमर्स के मध्य ऊर्जा अवरोध कम होता है, ऊर्जा अवरोध लगभग यानी कि smaller than 60 kilo joule per mole, यानी 60 किलो जूल पर मोल से भी कम होता है। तो ऐसे समावयवी क्या होते हैं कि सामान्य ताप व दाब की परिस्थितियों पर क्या होते हैं, एक दूसरे में इंटरचेंज होते रहते हैं, यानी आसानी से एक दूसरे में बदल जाते हैं, यानी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चले जाते हैं और इनको अपन क्या करते हैं, आसानी से पृथक नहीं किया जा सकता। तो ऐसे समावयवी क्या कहलाते हैं, कन्फर्मर कहलाते हैं। और इस आइसोमेरिज्म को अपन क्या कहते हैं, कन्फर्मेशनल आइसोमेरिज्म कहते हैं। तो जब स्टीरियो आइसोमेरिज्म में अपन क्लासिफिकेशन करते हैं तो दो प्रकार के आइसोमर होते हैं, एक होते हैं कॉन्फ़िगरेशनल आइसोमर और दूसरे होते हैं कन्फर्मेशनल आइसोमर। जो कॉन्फ़िगरेशनल आइसोमर्स जो होते हैं उनमें क्या होता है कि ऊर्जा अधिक अवराज, इन आइसोमर्स में जो एनर्जी बैरियर होते हैं वो अधिक होते हैं, यानी 100 किलो जूल पर मोल से अधिक होते हैं। इस वजह से ये क्या होते हैं, रूम टेम्परेचर पर स्थायी होते हैं और एक फॉर्म को दूसरे फॉर्म से पृथक कर सकते हैं। जबकि कन्फर्मेशनल आइसोमर में क्या होता है कि इनकी जो एनर्जी बैरियर होता है वह लो होता है, जिसकी वजह से क्या होते हैं, ये एक दूसरे में आसानी से चेंज हो जाते हैं और इनको अपन आसानी से पृथक नहीं कर सकते। नेक्स्ट जो ये इस कन्फर्मे कॉन्फ़िगरेशनल आइसोमेरिज्म जो होती है वह क्या होती है, फिर से दो प्रकार की होती है। एक होती है ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म और दूसरी होती है ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। अब अपन स्टडी करेंगे कि ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म या ऑप्टिकल आइसोमर क्या होते हैं। तो प्रकाशिक जो समावयवता होती है यानी ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म है, उसके बारे में जो सर्वप्रथम जो है वह लुइस पाश्चर नामक वैज्ञानिक ने 1848 में बताया था। उन्होंने ये देखा, उन्होंने एक कंपाउंड एक कंपाउंड में ये देखा, उस कंपाउंड का नाम है सोडियम अमोनियम टार्ट्रेट। उन्होंने पाया कि सोडियम अमोनियम टार्ट्रेट जो है उसके दो प्रकार के क्रिस्टल होते हैं। सबसे पहले ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के बारे में लुइस पाश्चर ने 1848 में बताया कि जो सोडियम अमोनियम टार्ट्रेट है उसके दो फॉर्म है। तो उसमें देखा कि इन्होंने ये सोडियम अमोनियम टार्ट्रेट हो गया, इसमें देखा कि जो दोनों प्रकार के जो क्रिस्टल होते हैं उन क्रिस्टलों को चुन चुन कर पृथक किया और एक्स किरण विश्लेषण से ज्ञात हुआ कि ये दोनों एक दूसरे के क्या है, मिरर इमेज है। परंतु <clears throat> ये एक दूसरे के मिरर इमेज है, लेकिन जो प्लेन पोलराइज्ड लाइट जो होती है उस प्लेन पोलराइज्ड लाइट को विपरीत दिशा में घुमाते हैं। तो उन्होंने कहा कि ऐसा आणविक असममिति के कारण होता है। तो लुइस पाश्चर ने सबसे पहले सोडियम अमोनियम टार्ट्रेट के अंदर देखा कि उसके दो क्रिस्टल होते हैं और दोनों क्रिस्टलों को जब अपन पृथक करते हैं और उन दोनों की अगर अपन एक्स किरण विश्लेषण से स्टडी करते हैं तो पता चलता है कि वो दोनों जो क्रिस्टल है सोडियम अमोनियम टार्ट्रेट के, वो दोनों एक दूसरे के मिरर इमेज हैं और प्लेन पोलराइज्ड लाइट को क्या होते हैं, विपरीत या अपोजिट डायरेक्शन में घुमाते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसा तभी हो सकता है किसी कंपाउंड के अंदर जब उनके अंदर मॉलिक्यूलर डिससिमेट्री उपस्थित हो, यानी कि मॉलिक्यूलर असममितता उपस्थित हो, उसी के कारण इनमें ऐसा हो सकता है। तो जब इन्होंने डेफिनेशन ये दी कि इस प्रकार के ऐसे आइसोमर जो एक दूसरे पर क्या हो, सुपर इम्पोज नहीं होते हो, यानी अध्यारोपित नहीं होते हैं, उनको अपन क्या कहते हैं, ऑप्टिकल आइसोमर या ऑप्टिकल एंटीपोड्स कहते हैं। और इस फिनोमिना को अपन क्या कहते हैं, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म कहते हैं।
तो लुइस पास्चर की डेफिनेशन ये थी कि ऐसे आइसोमर जो एक दूसरे पर क्या हो, सुपर इम्पोज नहीं होते हो, उनको अपन ऑप्टिकल आइसोमर या ऑप्टिकल एंटीपोड्स कहते हैं। और इस फिनोमिना को अपन क्या कहते हैं, प्रकाशिक समावयवता कहते हैं। यदि दो त्रिविम समावी एक दूसरे से एक वस्तु और उसके मिरर इमेज की भांति हो, एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होते हो, तो ऐसे प्रकाशिक समावयवी कहलाते हैं। और ऐसे युग्म को अपन क्या कहते हैं, एनेंसियोमर कहते हैं। यानी कि अगर ऐसे आइसोमर हैं जो कि एक दूसरे के मिरर इमेज हैं और एक दूसरे पर सुपर इम्पोज नहीं होते, तो इनको क्या कहते हैं अपन, एनेंसियोमर कहते हैं। और ये गुण क्या कहलाता है, एनेंसियो आइसोमेरिज्म के नाम से जाना जाता है। यानी प्रकाशिक समावयवी तो कहलाते ही कहलाते हैं। और ऐसे इस पैर को अपन, यानी इन आइसोमर के इन पैर को अपन क्या कहते हैं, एनेंसियोमर्स कहते हैं। और इस प्रॉपर्टी को अपन क्या कहते हैं, एनेंसियो आइसोमेरिज्म के नाम से जाना जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अपन ने लिया सी कार्बन है, उससे चार डिफरेंट एटम जुड़े हुए हैं, इधर भी सी कार्बन है। अब इनको एक दूसरे पर अपन क्या नहीं कर सकते, एक दूसरे पर इनको जब मिरर इमेज से देखा जाए तो ये एक दूसरे पर क्या नहीं होते, सुपर इम्पोज नहीं होते। इस कारण इनको अपन क्या कहते हैं, एनेंसियोमर, और ये एनेंसियो आइसोमेरिज्म के नाम से जाना जाता है। और अगर कोई यौगिक ऑप्टिकली एक्टिव है तो ऑप्टिकली एक्टिव यौगिक तभी होता है जब वह प्लेन पोलराइज्ड लाइट को समान लेकिन ऑपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करता है। और यह जो प्रतिबिंब रूप है जो समतल ध्रुवित प्रकाश को अगर वह क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करता है तो उसको अपन क्या कहते हैं, डेक्स्ट्रो रोटेटरी। लैटिन भाषा में डेक्स्ट्रो, डेक्स्टर का मतलब होता है राइट, यानी राइट दिशा में या फिर दक्षिण दिशा में घुमाता है तो उसको अपन क्या कहते हैं, डेक्स्ट्रो रोटेटरी। और इसे अपन प्रेफिक्स डी या प्लस द्वारा दर्शाते हैं। इसके विपरीत अगर जो अपना एनेंसियोमर है वह प्लेन पोलराइज्ड लाइट को अगर वामावर्त दिशा में घुमाता है तो उसको अपन क्या कहते हैं, या एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करता है तो उसको अपन क्या कहते हैं, लीवो रोटेटरी। और लीवस का मतलब होता है लेफ्ट, या बाईं ओर घुमाता है तो उसको अपन क्या कहते हैं, वाम ध्रुवण घूर्णक। और इसके आगे अपन प्रेफिक्स जो है वह एल या माइनस पूर्व लग्न लगाकर इंगित करते हैं। तो ये तो ऑप्टिकली अगर एक्टिव कोई अपना है कंपाउंड तो उस ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड के लिए है कि वह प्लेन पोलराइज्ड लाइट को क्लॉकवाइज रोटेट करता है या एंटी क्लॉकवाइज। अगर क्लॉकवाइज रोटेट करता है तो उसको अपन कहते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटरी और एंटी क्लॉकवाइज करता है तो उसको अपन क्या कहते हैं, लीवो रोटेटरी। और उनको अपन किसी सफिक्स के द्वारा डिनोट करते हैं। तो जब डेक्स्ट्रो रोटेटरी होगा तो उसको अपन डी या प्लस के द्वारा, और जब वह लीवो रोटेटरी होगा तो उसको अपन एल या माइनस सफिक्स के द्वारा इंगित करते हैं। नेक्स्ट आता है ऑप्टिकली, ऑप्टिकल एक्टिविटी, ध्रुवण गुणवत्ता, यानी कि वह जो प्लेन पोलराइज लाइट होती है उसका ध्रुवण घूर्णन कोण कैसे ज्ञात करते हैं, किसे कहते हैं प्लेन पोलराइज्ड लाइट। तो प्लेन पोलराइज्ड लाइट में जब अपन देखते हैं कि जब साधारण प्रकाश को अपन, साधारण प्रकाश में क्या होता है कि एक तरंग के समान लेते हैं उसको, जो अपने पथ पर क्या होती है, कंपन करती है। अगर वहाँ पर असंख्य तल होते हैं जिनमें वह सामान्य प्रकाश कंपन कर सकता है, तो जो समतल ध्रुवित प्रकाश वह है जो इन सभी संभव तलों में से केवल एक ही तल में कंपन करता है। यानी क्या होता है कि अपन ने मान लिया कि जो साधारण प्रकाश है उसको अपन तरंग के रूप में मानते हैं, और तरंग क्या होती है, अपने पथ पर समकोण पर कंपन करती है। वहाँ पर क्या होते हैं, असंख्य तल होते हैं। अगर समतल ध्रुवित प्रकाश वह होता है जो कि क्या होता है, इन सभी संभव तलों में से केवल एक तल में कंपन करता हो। अतः यदि समस्त दिशाओं में कंपन करने वाले सामान्य प्रकाश की एक किरण के मार्ग से में निकोल प्रिज्म रख दिया जाए, यानी समतल ध्रुवित प्रकाश के अगर अपन निकोल प्रिज्म रख दें तो बाहर निकलने वाली प्रकाश किरण केवल एक ही तल में क्या होती है, कंपन करती है। यानी सबसे पहले अपन क्या करेंगे कि जो साधारण प्रकाश होता है वो एक तरंग के रूप में होता है और वह अपने समकोण पर कंपन करते हैं, और कंपन जो होते हैं उनके असंख्य तलों में होते हैं। अपने को क्या करना है कि केवल एक ही तल में कंपन करता हो, ऐसा समतल ध्रुवित प्रकाश क्या होता है जो केवल एक ही तल में कंपन करता हो। तो ऐसा करने के लिए अपन क्या करेंगे, साधारण प्रकाश को अपन निकोल प्रिज्म में से जब गुजारते हैं तो उसके निकोल प्रिज्म से जो बाहर निकलती है किरणें वह केवल एक ही तल में कंपन करती है। और निकोल प्रिज्म से जो निकलता है प्रकाश की किरण, उस प्रकाश को अपन क्या कहते हैं, समतल ध्रुवित प्रकाश कहते हैं। तो ऐसा प्रकाश जो केवल एक ही तल में कंपन करता हो उसको अपन क्या कहते हैं, समतल ध्रुवित प्रकाश कहते हैं। जैसे अपन ने डायग्राम में दे रखा है कि जब सामान्य प्रकाश है उसके अनेक तलों में कंपन होता है। जब इस साधारण प्रकाश को अपन निकोल प्रिज्म से गुजारते हैं तो निकोल प्रिज्म से निकलने वाला जो प्रकाश की किरण होगी वह समतल ध्रुवित प्रकाश कहलाता है, क्योंकि उसमें क्या होता है, वह केवल एक ही तल में कंपन करता है।
और यदि एस और ध्रुवण घूर्णक जो होते हैं, यौगिक जो होते हैं, वो क्या होते हैं, इस समतल ध्रुवित प्रकाश को के तल को क्या कर देते हैं, रोटेट कर देते हैं, या तो बाईं तरफ घुमाते हैं क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज। उन यौगिकों को अपन क्या कहते हैं, ऑप्टिकली एक्टिव यौगिक कहते हैं या ध्रुवण घूर्णक यौगिक कहते हैं। नेक्स्ट आता है स्पेसिफिक रोटेशन, विशिष्ट घूर्णन। विशिष्ट घूर्णन क्या होता है कि अगर अपन विभिन्न पदार्थ लेते हैं, उन विभिन्न पदार्थों की ध्रुवण घूर्णन क्षमता उनके विशिष्ट ध्रुवण घूर्णन के रूप में व्यक्त की जाती है। यानी जो कंपाउंड है विशिष्ट, उन कंपाउंड की ध्रुवण घूर्णन क्षमता क्या होती है, वह क्षमता ही उसके विशिष्ट ध्रुवण घूर्णन के रूप में व्यक्त की जाती है। उसको अपन किसी एक इक्वेशन के द्वारा दर्शाते हैं, वो है अल्फा लेमडा टी बराबर प्रेक्षित घूर्णन अपॉन लंबाई इंटू कंसंट्रेशन। यानी अल्फा जो होगा यहाँ पर क्या हो जाएगा, अपना विशिष्ट घूर्णन यानी स्पेसिफिक रोटेशन को दर्शाता है। और स्पेसिफिक रोटेशन में लेमडा हो जाएगा कि प्रकाश की वेवलेंथ या वेवलेंथ ऑफ लाइट, टी हो जाएगा अपना टेम्परेचर। नेक्स्ट आता है प्रेक्षित घूर्णन, डिग्री के अंदर लेते हैं, और इसकी लेंथ यानी कि जो नली की लंबाई जो होती है जिसके अंदर अपन कम सॉल्यूशन लेते हैं, डेसीमीटर में लेते हैं, और जो कंसंट्रेशन होती है, विलयन की सांद्रता होती है, वो ग्राम पर मिलीलीटर में ली जाती है। इसके द्वारा अपन क्या ज्ञात कर लेते हैं, स्पेसिफिक रोटेशन ज्ञात कर लेते हैं। प्रेक्षित घूर्णन को जो है अपन दर्शाते किसके द्वारा, अल्फा के द्वारा, और alpha upon L into C. अब यहाँ पर अपने को पता है कि जो विशिष्ट घूर्णन जो होता है, अल्फा जो होता है, उस अल्फा को अपन किसके द्वारा नापते हैं, पोलेरोमीटर के द्वारा नापा जा, सॉरी, जो प्रेक्षित घूर्णन होता है अल्फा अपना, उसको अपन किसके द्वारा नापते हैं, पोलेरीमीटर के द्वारा मापा जाता है या ध्रुवण मापी के द्वारा मापा जाता है। जिसमें क्या होता है कि समतल ध्रुवित प्रकाश को एक ध्रुवण घूर्णन यौगिक के विलयन से होकर गुजारते हैं। यानी सबसे पहले इसमें क्या करेंगे, पोलरीमीटर के बारे में देखते हैं अपन। तो पोलरीमीटर में क्या होता है कि सबसे पहले अपन साधारण प्रकाश लेंगे जो अनेक तल के अंदर कंपन करता है। जब उसको निकोल प्रिज्म से गुजारते हैं तो अपने को समतल ध्रुवित प्रकाश मिलता है। यह समतल ध्रुवित प्रकाश लेमड़ा इसके तरंग दैर्ध्य को दर्शाता है। जब इस समतल ध्रुवित प्रकाश को अपन सैंपल ट्यूब जिसके अंदर अपन ने क्या लिया है, किसी यौगिक के विलयन को लिया है, जब उस विलयन में से गुजारते हैं जिसके अंदर नमूना लिया गया है, उस विलयन के वाली ट्यूब से गुजारते हैं, तो ये क्या करता है, इस विलयन की वजह से यह समतल ध्रुवित प्रकाश को रोटेट कर देता है।
या तो तक क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज, या ये समतल ध्रुवित प्रकाश के पथ में अणुओं की संख्या और नली की लंबाई पर निर्भर करता है। तो यहाँ से ये इसको रोटेट करेगा और रोटेट से क्या होता है, एनालाइजर जो होता है, विश्लेषक जो होता है वह विश्लेषण करता है और फिर अपन लेंस से देखते हैं कि कितना रोटेट हुआ है, कितने एंगल से। तो इस प्रकार से अपन क्या ज्ञात करते हैं, ध्रुवण मापी के द्वारा अपन प्रेक्षित घूर्णन ज्ञात कर लेते हैं। एल जो है वह नली की लंबाई होती है जिसमें सैंपल ट्यूब की लंबाई को दर्शाता है, और सी जो होता है उस सॉल्यूशन की कितनी कंसंट्रेशन अपने ने ली है उसको दर्शाता है। और समतल ध्रुवित प्रकाश का तरंग दैर्ध्य जो अपन गुजारते हैं, तो इन सब का वैल्यू रख करके अपन ज्ञात कर सकते हैं। तो ये समतल ध्रुवित प्रकाश के पथ में अणुओं की संख्या और नली की लंबाई पर निर्भर करता है। नेक्स्ट आता है कि chiral carbon atom and stereogenic centre, कि किरेल कार्बन एटम किसे कहते हैं और स्टीरियोजेनिक सेंटर क्या होता है, और इसमें एनेंसियोमर्स के बारे में अपन स्टडी करेंगे। तो अपन ने देखा है कि जनरली जब अपन दाएँ हाथ और बाएँ हाथ को एक दूसरे को अगर पास में लाते हैं तो वह एक दूसरे पर क्या होते हैं, अध्यारोपित या सुपर इम्पोज नहीं होते हैं, यानी वो एक दूसरे के क्या है, मिरर इमेज तो है लेकिन एक दूसरे पर क्या नहीं होते हैं, अध्यारोपित करना संभव नहीं है। और जो एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होते उनको अपन क्या कहते हैं, एनेंसियोमर कहते हैं। नेक्स्ट आता है कि किरेल यानी कायरल सेंटर क्या होता है या फिर स्टीरियोजेनिक सेंटर क्या होता है। तो ऐसे यौगिक या वस्तु जो अपने प्रतिबिंब रूप पर अध्यारोपित नहीं होते उन्हें अपन क्या कहते हैं, किरेल कहते हैं। और किरेल शब्द का जो होता है उद्भव जो होता है कॉन इनगोल्ड और प्रीलोग ने 1964 में किया था। कि सबसे पहले इन्होंने इनके बारे में कॉन इनगोल्ड और प्रीलोग नाम प्रीलोग नामक वैज्ञानिक ने बताया। दूसरी तरफ जो यौगिक अपने प्रतिबिंब रूप पर अध्यारोपित होते हैं उनको अपन क्या कहते हैं, अकिरेल कहते हैं। जैसे एक गेंद है, एक क्यूब है, एक मोजे का जोड़ा है, अकिरेल वस्तुएँ हैं। किरेलता और ध्रुवण घूर्णकता में क्या होता है, परस्पर संबंध होता है और दोनों शब्द क्या होते हैं, परस्पर अंतः परिवर्तित रूप से में प्रयोग किए जाते हैं। तो ध्रुवण घूर्णकता अर्थात समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को घुमाना किरेल वस्तुओं का अनेक गुणों में से एक गुण है। यानी कि जो किरेल होते हैं वो क्या होते हैं कि उनकी ऑप्टिकली एक्टिविटी या समतल ध्रुवित प्रकाश के तल को रोटेट करते हैं। जैसे अपन ने एक कंपाउंड लिया है, ये दोनों में क्या है कि सी कार्बन एटम है, सी से क्या जुड़े हुए हैं, ए बी सी डी, ये एटम्स जुड़े हुए हैं। ये दोनों एक दूसरे के क्या है, दर्पण प्रतिबिंब है और एक दूसरे पर अध्यारोपित नहीं होते। तो ऐसे यौगिकों को अपन क्या कहते हैं, एनेंसियोमर। और इनमें क्या होता है कि एनेंसियोमर और कार्बन परमाणु पर क्या है, भिन्न, जिस प्रकार चार भिन्न भिन्न अणु या समूह जुड़े हो उनको अपन क्या कहते हैं, किरेल कार्बन या असममित कार्बन परमाणु कहलाता है। इसको अपन क्या कहते हैं, एसिमेट्रिक या फिर किरेल कार्बन एटम कहलाता है। ऐसे कार्बन परमाणु जिनकी वजह से एक यौगिक ऑप्टिकल एक्टिविटी प्रॉपर्टी दर्शाता है या ऑप्टिकल एक्टिव होता है, किरेल केंद्र या स्टीरियोजेनिक सेंटर कहलाता है। इस प्रकार के दो समावयवी प्रतिबिंब रूपों को प्रतिबिंब समावयवी तथा इस प्रकार की समावयवता को अपन क्या कहते हैं, एनेंसियोमर आइसोमेरिज्म कहते हैं। और किरेल केंद्र को अपन स्टार लगाकर चिन्हित किया जाता है, जैसे सी स्टार। तो किरेल सेंटर और स्टीरियोजेनिक सेंटर क्या होता है कि त्रिविमजीनी केंद्र, यानी कि ऐसे यौगिक जो ऑप्टिकल एक्टिव प्रॉपर्टी दर्शाते हैं, या ऐसा कार्बन जिसकी वजह से ऑप्टिकल एक्टिविटी शो करता है कंपाउंड, उसको अपन क्या कहते हैं, किरेल केंद्र या स्टीरियोजेनिक सेंटर कहते हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल्स अपन लेते हैं, जैसे है प्रतिबिंब समावयव अर्थात एक किरेल कार्बन परमाणु युक्त अणुओं के हजारों उदाहरण हैं। जैसे अपन ने लिया ब्रोमोक्लोरोफ्लोरो आयोडोमेथेन, यहाँ कार्बन एटम से चार भिन्न हेलोजन एटम जुड़े हुए हैं, तो ये एक दूसरे के क्या है, दर्पण प्रतिबिंब है, लेकिन एक दूसरे पर सुपर इम्पोज नहीं होते। और ये ऑप्टिकली क्या होते हैं, एक्टिव होते हैं, क्योंकि कार्बन से क्या है, चार भिन्न एटम जुड़े हुए हैं, जिसको अपन क्या कहते हैं, किरेल कार्बन। इसी प्रकार टू क्लोरोब्यूटेन है, उसमें भी क्या है, कायरल सेंटर या स्टीरियोजेनिक सेंटर। अब ये जो और एग्जाम्पल्स हैं इसके, जैसे टू ब्यूटेनॉल है तो इसमें भी किरेल केंद्र उपस्थित होता है। इसी प्रकार एमिल एल्कोहल है, इसमें भी चार डिफरेंट एटम्स जुड़े हुए हैं। इसी प्रकार ग्लिसरेल्डिहाइड हो गया, वेलेरिक एसिड हो गया, लैक्टिक एसिड हो गया, मैंडेलिक एसिड हो गया, सब में क्या है, किरेल केंद्र उपस्थित है। और उस किरेल केंद्र की उपस्थिति की वजह से ये क्या दर्शाते हैं, ऑप्टिकल एक्टिविटी प्रॉपर्टी या ऑप्टिकल एक्टिविटी एक्टिवता के गुण दर्शाते हैं। तो ये था अपना स्टीरियो आइसोमेरिज्म जनरल इंट्रोडक्शन और ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के बारे में।